student, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 2.3। 2.3 में जो प्रैक्टिस सेट है वो completing square method से हमें quadratic equation को सॉल्व करना है। इससे पहले कि हमारे प्रीवियस वीडियो में भी हमने आपको बताया था कि किसी भी quadratic equation को completing square method से कैसे सॉल्व किया जाता है। तो अगर आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो क्वेश्चन नंबर वन है और क्वेश्चन नंबर टू है, ये हम आपको सॉल्व करने के लिए दे रहे हैं। तो हम क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करके आपको बताएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं question number three. Question number three is m square minus five m is equal to minus three. सब में पहले हम देखेंगे क्या ये standard form a x square plus b x plus c is equal to zero इस स्टैंडर्ड फॉर्म में है या नहीं। तो आप ऑब्जर्व करेंगे तो आपको ये मालूम होगा कि स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। तो हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाएँगे तो ये हो जाएगा m square minus five m और इस माइनस थ्री को जब इक्वल टू साइन के लेफ्ट हैंड साइड लाएँगे तो ये हो जाएगा plus three equal to zero. अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म में आ चुका है। अब इसको हम completing square method से सॉल्व करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको m square minus five m को एज इट इज लिखना है। चलिए इसके बाद का प्रोसीजर देखिए। यहाँ पर आपको क्या करना है, m का जो कोफिशिएंट है माइनस फाइव, माइनस फाइव को आप ले लेंगे, इसका आपको हाफ करना है, यानी कि आपको इसको वन बाय टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और इसके बाद इसका हमें स्क्वायर करना है। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा minus five upon two whole square और माइनस फाइव अपॉन टू का स्क्वायर करते हैं तो फाइव का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव, टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर और माइनस का स्क्वायर करेंगे तो प्लस, यानी कि आपको मिल जाएगा plus twenty five upon four. अब इस plus twenty five upon four को आपको यहाँ पर एक मरतबा प्लस करना है, यानी कि प्लस कर देंगे ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर और एक मरतबा इसको माइनस करना है ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर। अब प्लस थ्री को हम एज इट इज लिख लेंगे इज इक्वल टू जीरो। क्लियर है यहाँ तक student? हमने क्या किया, माइनस फाइव का हाफ किया, उसका स्क्वायर कर दिया और ये हो गया minus five by two. Minus five by two का स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर। इस ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर को आप एक मरतबा प्लस करेंगे, एक मरतबा माइनस करेंगे। अब यहाँ ऑब्जर्व कीजिए student, ये ब्रैकेट के ऊपर m square minus five m plus twenty five upon four, ये एक ट्राइनोमियल का परफेक्ट स्क्वायर है। पिछले वीडियो में हमने आपको समझाया था। तो इसको लिखने का एक शॉर्ट मेथड हमने आपको बताया था। सब में पहले आपको एम स्क्वायर का रूट ले लेना है, तो एम स्क्वायर का रूट ले लेंगे तो सिर्फ एम मिलेगा आपको। ये माइनस साइन यहाँ पर लिख देंगे और उसके बाद ट्वेंटी फाइव अपॉन फोर का स्क्वायर रूट लेना है। ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट लेंगे तो फाइव हो जाएगा और फोर का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा टू और ये ब्रैकेट का स्क्वायर। अगर m minus five by two whole square को अगर आप सॉल्व करेंगे, इसका एक्सपांशन करेंगे a minus b whole square के फार्मूले से, तो आपको मिल जाएगा m square minus five m plus twenty five upon four. अब ये जो बाद वाला minus twenty five upon four as it is लिखेंगे और प्लस थ्री Is equal to zero as it is लिखेंगे। अब मैं क्या करता हूँ, इस minus twenty five upon four और प्लस थ्री को इक्वल टू साइन के राइट हैंड साइड लाता हूँ, फिर इक्वल टू साइन के लेफ्ट हैंड साइड बच जाएगा m minus five by two whole square is equal to minus twenty five upon four इधर आ गया तो ये हो गया plus twenty five upon four और प्लस थ्री जब इक्वल टू साइन के राइट हैंड साइड चला गया तो वो हो गया माइनस थ्री। अब ये एक फ्रैक्शन हो गया, इस फ्रैक्शन को सॉल्व करने का मेथड आप जानते हैं, तो ये असल में होता है थ्री अपॉन वन। तो हम यहाँ पर लिखेंगे m minus five by two whole square as it is. अब देखिए इसको किस तरह सॉल्व करेंगे, सब में पहले आप क्या करेंगे, फोर को वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आपका बेसिक है, पिछले क्लासेस में आपने इस टाइप के फ्रैक्शन सॉल्व किए हैं। फिर उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, आप 25 को मल्टीप्लाई करेंगे वन से और यहाँ पर माइनस साइन है तो माइनस साइन लिखेंगे और थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से। इस तरह ये फ्रैक्शन आप सॉल्व करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, m minus five by two whole square as it is, twenty five को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया ट्वेंटी फाइव माइनस थ्री को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा ट्वेल्व और फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा फोर। चलिए नेक्स्ट स्टेप रहेगा m minus five by two whole square as it is और ट्वेंटी फाइव में से ट्वेल्व जब माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा थर्टीन अपॉन फोर। चलिए इसकी बाद की स्टेप, यहाँ पर हम स्क्वायर रूट ले लेंगे तो हम लिखेंगे टेकिंग स्क्वायर रूट। अब देखिए m minus five by two का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा m minus five by two और थर्टीन का स्क्वायर रूट लेंगे तो अंडर रूट थर्टीन और फोर का स्क्वायर रूट लेंगे तो मिल जाएगा टू और यहाँ पर हम प्लस और माइनस लगाएंगे। प्लस और माइनस क्यों लगाना है पिछले वीडियो में हमने आपको बताया। तो अब हम इस स्टेप को एक मरतबा प्लस थर्टीन अपॉन टू के साथ लिखेंगे, एक मरतबा माइनस थर्टीन अपॉन टू के साथ लिखेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ तो m minus five by two as it is is equal to plus under root thirteen upon two और m minus five by two is equal to minus thirteen upon two. चलिए ये एक लीनियर इक्वेशन वन वेरिएबल मिल गया, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो हम क्या करेंगे, m is equal to under root thirteen upon two as it is और माइनस फाइव बाई टू को जब इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा plus five upon two. Then m is equal to, देखिए दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, टू है तो टू का टू लिखेंगे हम और ये हो जाएगा under root thirteen plus five. ये एक रूट मिल गया हमें, m का एक वैल्यू मिल गया। अब इधर वाली लीनियर इक्वेशन वन वेरिएबल को सॉल्व करेंगे, then m is equal to minus thirteen upon two और माइनस फाइव बाई टू जब इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस फाइव बाई टू और m is equal to ये हो जाएगा अपॉन टू लिखेंगे आप क्योंकि दोनों के डिनोमिनेटर सेम है और यहाँ पर क्या बच गया बच्चों, माइनस थर्टीन प्लस फाइव। तो यहाँ पर दूसरा रूट भी हमें मिल गया है। तो पहला रूट है m is equal to under root thirteen plus five upon two और दूसरा रूट है m is equal to minus under root thirteen plus five upon two. तो अब फाइनल आंसर आप लिख लेंगे, आप लिखेंगे under root thirteen plus five upon two and minus under root thirteen plus five upon two are the roots of given quadratic equation. इस तरह से हमने इसका आंसर लिख दिया है। उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव हम ले रहे हैं। Question number five is two y square plus nine y plus ten is equal to zero. तो पिछले वीडियो में भी हमने बताया था कि अगर y स्क्वायर के साथ कोई कोफिशिएंट वन से हटकर है तो आपको क्या करना है, इसको वन बनाना पड़ेगा। तो इस इक्वेशन को समय पहले हम लिख लेंगे तो ये हो जाएगा two y square plus nine y plus ten is equal to zero. अब वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट हमें वन बनाना है तो हम क्या करते हैं, इस इक्वेशन को टू से डिवाइड करते हैं। तो हम लिखेंगे divide both the sides by two, यानी कि आपको क्या करना है, टू वाई स्क्वायर को भी टू से डिवाइड करना है, प्लस नाइन वाई को भी टू से डिवाइड करना है, प्लस टेन को भी टू से डिवाइड करना है और इक्वल टू साइन के राइट हैंड साइड जीरो है उसको भी टू से डिवाइड करना है। तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, तो ये हमें मिल गया वाई स्क्वायर प्लस इसको आप लिख सकते हैं nine upon two y plus ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा ten plus five is equal to zero. तो जैसा कि हमारा प्रोसीजर है, आप सबसे पहले y square plus nine upon two y as it is लिखेंगे। अब उसके बाद क्या करना है आपको, ये जो वाई का कोफिशिएंट है nine by two, nine by two का आपको हाफ करना है, यानी कि वन बाय टू से मल्टीप्लाई करना है और उसके बाद इसका स्क्वायर कर देना है। तो ये मिल जाएगा बच्चों हमें नाइन अपॉन टू टू ज़ा फोर होल स्क्वायर और इसका जब स्क्वायर करेंगे तो नाइन का स्क्वायर होगा एटी वन और फोर का स्क्वायर होगा सिक्सटीन। तो अब ये एटी वन अपॉन सिक्सटीन एक मरतबा हमें प्लस करना है तो पहले हम प्लस कर देते हैं और एक मरतबा हमें माइनस करना है तो हम माइनस करते हैं और क्या बच गया यहाँ पर plus five is equal to zero as it is. अब देखिए ये वाला ब्रैकेट एक ट्राइनोमियल का परफेक्ट स्क्वायर है, इसको लिखने का मेथड हमने बताया था। अब आप क्या करेंगे, वाई स्क्वायर का स्क्वायर रूट ले लेंगे y और ये वाली साइन आप यहाँ पर ले लेंगे प्लस और 81 का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा 9 और 16 का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा 4 whole square minus 81 upon sixteen plus five as it is is equal to zero. अब अगली स्टेप क्या रहेगी हमारी, आपको minus eighty one upon sixteen plus five को इक्वल टू साइन के राइट हैंड साइड लाना है। तो यहाँ पर क्या बच गया, y plus nine upon four whole square as it is is equal to minus eighty one upon sixteen इधर आ गया तो प्लस एटी वन अपॉन सिक्सटीन हो गया बच्चों, और ये प्लस फाइव इधर आ गया तो ये हो गया माइनस फाइव। तो ये एक फ्रैक्शन बन गई है, इसको हम माइनस फाइव लिखने के बजाय माइनस फाइव अपॉन वन लिखते हैं फॉर योर बेटर अंडरस्टैंड। तो ये हो गया y plus nine by four whole square as it is is equal to sixteen को वन से मल्टीप्लाई करते हैं, के बाद एटी वन को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे वन से, माइनस सिक्सटीन फाइव को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे। चलिए ये y plus nine upon four whole square as it is is equal to eighty one को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको एटी वन ही मिलेगा एंड सिक्सटीन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा एटी अपॉन सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन। चलिए नेक्स्ट स्टेप ले लेते हैं, y plus nine by four whole square as it is, eighty one में से एटी माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा वन अपॉन सिक्सटीन का सिक्सटीन। अब यहाँ पर अगली स्टेप क्या रहेगी हमारी, टेकिंग स्क्वायर रूट, तो हम लिखेंगे taking square root y plus nine by four whole square का स्क्वायर रूट रहेगा आपका सिर्फ y plus nine upon four, इसका स्क्वायर खत्म हो जाएगा। वन का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो वन ही मिलेगा, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा फोर और यहाँ पर आप प्लस और माइनस साइन लगा देंगे। तो एक मरतबा प्लस के साथ लिखेंगे, एक मरतबा माइनस के साथ लिखेंगे। तो आप लिखेंगे y plus nine upon four is equal to one by four और y plus nine upon four is equal to minus one by four. तो ये वाली इक्वेशन को सॉल्व करेंगे सब में पहले y is equal to one by four, ये plus nine by four equal to sign के राइट हैंड साइड आ गया, माइनस नाइन बाई फोर हो गया वो। Then y is equal to, देखिए दोनों के डिनोमिनेटर सेम है तो फोर और ये हो जाएगा one minus nine. Then y is equal to minus nine में से वन माइनस करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus eight upon four as it is. अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे हम, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो y का वैल्यू मिल गया है माइनस टू। अब इधर वाली इक्वेशन को सॉल्व कीजिए और y is equal to minus one by four और ये प्लस नाइन बाई फोर इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस नाइन अपॉन फोर। अब इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, then y is equal to दोनों के डिनोमिनेटर सेम है माइनस वन माइनस नाइन और y is equal to minus ten upon four. अब देखिए टू के टेबल में टेन भी आता है फोर भी आता है, तो हम टू के टेबल से इसको डिवाइड करेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, देन y का वैल्यू आपको मिल जाएगा माइनस फाइव अपॉन टू। तो y के दो वैल्यूज हमें मिल गए, यानी कि दो रूट मिल गए। सब में पहले y का वैल्यू मिल गया माइनस टू और दूसरा y का जो रूट मिला है माइनस फाइव बाई। अब हम फाइनल आंसर लिखेंगे, minus two and minus five by two are the roots of given quadratic equation. हम उम्मीद करते हैं कि ये भी सोल्यूशन आपके समझ में आया होगा। चलिए एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, five x square is equal to four x plus seven. ये आपके प्रैक्टिस सेट का सिक्स क्वेश्चन है। तो सब में पहले क्वेश्चन हम लिख लेंगे, five x square is equal to four x plus seven. इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लाएंगे तो ये हो जाएगा five x square, four x जब इधर आ गया तो ये हो गया माइनस फोर एक्स और प्लस सेवन जब इधर आएगा इक्वल टू साइन के, ये हो जाएगा minus seven is equal to zero. तो हमने आपको पिछले क्वेश्चन में भी बताया था कि एक्स स्क्वायर का अगर कोफिशिएंट अगर वन से हटकर है तो उसको हमें वन बनाना पड़ेगा, तो इसको हमें वन बनाने के लिए फाइव से डिवाइड करना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे divide both the side by five. तो हमारी इक्वेशन हो जाएगी five x square upon five minus four x upon five minus seven upon five is equal to zero upon five. Okay, ये हो गया फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव। अब क्या बच गया बच्चों, x square minus four upon five x minus seven upon five is equal to zero upon five मतलब जीरो। तब अगली स्टेप में हम क्या करेंगे, आपको x square minus four by five x as it is लिखना है, x square minus four by five x. अब एक्स का जो कोफिशिएंट है माइनस फोर अपॉन फाइव, इसका आपको हाफ करना है, यानी कि वन बाई टू से मल्टीप्लाई करना है, उसका स्क्वायर कर देना है, जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था। तो ये हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो आपको मिलेगा minus two upon five whole square और माइनस टू अपॉन फाइव का होल स्क्वायर करते हैं तो ये हो जाएगा plus four upon twenty five. अब इसको आपको एक मरतबा प्लस करना है, plus four upon twenty five, एक मरतबा आपको माइनस करना है, minus four upon twenty five, और ये हो जाएगा minus seven upon five is equal to zero. अब इस ब्रैकेट को देखिए, ये एक परफेक्ट स्क्वायर है, इसको सॉल्व करने का मेथड मालूम है। हम क्या करेंगे, ये एक्स स्क्वायर का आपको स्क्वायर रूट ले लेना है, तो ये मिल गया एक्स, ये माइनस साइन यहाँ पर लिखेंगे हम, फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा टू अपॉन फाइव और ये ब्रैकेट का स्क्वायर कर देना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये वाले जो टर्म्स है इक्वल टू साइन के राइट हैंड साइड लाएंगे, minus four upon twenty five जब इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा plus four upon twenty five और माइनस सेवन बाई फाइव जब इक्वल टू साइन के राइट हैंड साइड आ जाएगा तो ये भी प्लस का बन जाएगा प्लस सेवन अपॉन फाइव। अब यहाँ पर देखिए four upon twenty five plus seven upon five को सॉल्व करने का इजी मेथड ये है कि हम दोनों के डिनोमिनेटर को सेम बनाना है। तो ये ट्वेंटी फाइव है तो इसको ट्वेंटी फाइव अगर मैं बनाना है तो हमें इसको भी फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और सेवन को भी फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो जाएंगे। तो अगली स्टेप हमारी रहेगी x minus two by five whole square is equal to ये हो गया four upon twenty five plus seven को फाइव से मल्टीप्लाई करें तो आपको मिलेगा सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव और फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब देखिए x minus two by five whole square as it is, दोनों के डिनोमिनेटर सेम है तो इसको हम ट्वेंटी फाइव वन टाइम लिखेंगे और four plus thirty five. Next step रहेगी हमारी x minus two by five whole square as it is, four plus thirty five करते हैं तो आपको मिलेगा thirty nine upon twenty five. अब हम स्क्वायर रूट ले लेंगे तो हम लिखेंगे टेकिंग स्क्वायर रूट, तो x minus two by five whole square का स्क्वायर रूट मिल जाएगा x minus two by five is equal to thirty nine का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा अंडर रूट थर्टी नाइन और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट ले लेंगे तो आपको मिल जाएगा फाइव और यहाँ पर हम साइन लगा देंगे प्लस और माइनस। तो एक मरतबा प्लस के साथ लिखेंगे, एक मरतबा माइनस के साथ लिखेंगे, तो हम लिखेंगे x minus two by five is equal to plus under root thirty nine upon five और x minus two by five is equal to minus under root thirty nine upon five. पहले इसको सॉल्व करेंगे, then x is equal to under root thirty nine upon five as it is, minus two by five जब इधर आएगा तो ये हो जाएगा plus two upon five, then x is equal to दोनों के डिनोमिनेटर फाइव हैं तो फाइव वन टाइम लिखेंगे हम और ऊपर वाला जो नंबर है thirty nine plus two as it is, तो ये एक रूट हो गया। चलिए नेक्स्ट रूट निकालेंगे, x is equal to minus under root thirty nine upon five as it is, ये माइनस टू बाई फाइव को इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा plus two upon five. Then our next step will be x is equal to दोनों के डिनोमिनेटर सेम है फाइव और यहाँ पर लिख लेंगे minus under root thirty nine plus two. अब इसका फाइनल आंसर भी लिख लेंगे हम, under root thirty nine plus two upon five and minus under root thirty nine plus two upon five are the roots of given quadratic equation. इस तरह हमने इस प्रैक्टिस सेट के तीन क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। अब जो बचे हुए क्वेश्चन है वो आपके सॉल्व करने के लिए हमने छोड़े हैं, तो आप उसको सॉल्व करेंगे और कमेंट के जरिए हमें बताएंगे कि आपके आंसर आए हैं या नहीं आए हैं। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं, हम आपका प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। देखिए student, ये वीडियोस हम बहुत ज़्यादा मेहनत करके आपके आसानी के लिए बना रहे हैं, तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे मेहनतों को आप अप्रिशिएट कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपके दोस्तों तक, दूसरे student तक इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी इन वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। Thank you for watching our videos.